हेलो दोस्तों, किसी भी खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए बनाइए आलू के ये कुरकुरे पापड़। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं दो किलो आलू मीडियम साइज़ के। इन्हें मैं प्रेशर कुक करूँगी और चार से पाँच विसिल लगाऊँगी। चार से पाँच सीटी लगाने के बाद आलू अच्छे से बॉईल हो चुके हैं और इन्हें थोड़ा ठंडा करेंगे, पूरी तरह ठंडा नहीं करना है। और इन्हें छीलकर हम इसमें मिक्स करेंगे दो चम्मच काली मिर्च कुटी हुई और तीन चम्मच चिली फ्लेक्स और साथ में आधा कप धनिया। इससे पापड़ों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। मैंने यहाँ पे दो चम्मच नमक यूज़ किया है और इन्हें अच्छे से मैश करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर पोटैटो मैशर से भी आलूओं को मैश कर सकते हैं, बट मैं हाथों से करूँगी। आलूओं को अच्छे से मैश करना बहुत ज़रूरी है। इसमें आलूओं की मोटी मोटी गांठें नहीं होनी चाहिए, नहीं तो पापड़ बनते टाइम प्रॉब्लम होती है। इन्हें अच्छे से मैश करने के बाद बनाएंगे इनका एक गोल पेड़ा इस तरह से, और इसे एक मोटी पॉलीथीन में ऑयल लगाकर इस तरह से हम प्रेस कर देंगे। अगर आपके पास मशीन है तो आप मशीन में भी बना सकते हैं। देखिए पापड़ कितना अच्छा बना है और इसे इस तरह से हम एक साफ कपड़े पर फैला देंगे। इन पापड़ों के लिए धूप बहुत अच्छी होनी चाहिए। आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये पापड़ पॉलीथीन से अलग हो जाते हैं। बाकी सारे पापड़ भी हम इसी तरह से बना लेंगे, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। इन पापड़ों को बनाने का सबसे अच्छा टाइम मॉर्निंग में है। सुबह हम इन पापड़ों को जल्दी बना के डाल देते हैं तो ये शाम तक आसानी से सूख जाते हैं। देखिए सारे पापड़ हम इसी तरह से डाल देंगे। ये बहुत ही आसानी से पॉलीथीन से अलग हो जाते हैं। इस तरह से आप भी इस तरह से सारे पापड़ बना सकते हैं। देखिए सारे पापड़ हमने बना लिए हैं और ये शाम तक काफ़ी हद तक सूख भी जाएंगे। इन पापड़ों को दो से ढाई घंटे धूप दिखाने के बाद अब हम इन्हें पलट देंगे इस तरह से। ये बहुत ही आसानी से पलट जाते हैं। ऐसा करने से पापड़ शाम तक जल्दी सूख जाते हैं। सारे पापड़ बहुत ही आसानी से निकल जा रहे हैं। इन्हें मैंने सिर्फ दो से ढाई घंटे ही धूप दिखाई है अभी, और ये काफ़ी हद तक सूख भी चुके हैं। मैं हर साल होली से पहले इस तरह से पापड़ बनाती हूँ। मेरी फैमिली में सभी को ये पसंद है। इन्हें हम टी टाइम में भी यूज़ कर सकते हैं। सारे पापड़ मैंने पलट दिए हैं और देखते हैं शाम तक ये कितने सूखते हैं। आप देख सकते हैं शाम तक ये काफ़ी हद तक सूख चुके हैं, बट मैं फिर भी इन्हें दो दिन तक धूप दिखाऊंगी।
नेक्स्ट डे धूप दिखाने के बाद आप देख सकते हैं पापड़ कितने अच्छे सूख चुके हैं, काफ़ी ट्रांसपेरेंट भी हो रहे हैं। अब ले चलते हैं इनको फ्राई करने के लिए। इन्हें हम इस तरह से तेल में फ्राई भी कर सकते हैं, इन्हें पलट कर नहीं सेकना है, बस इस तरह से हम इन्हें सेक लेंगे। पापड़ का कलर भी काफ़ी अच्छा आया है, आप देख सकते हैं। और अब इन्हें दूसरे तरीके से भी हम सेक सकते हैं गैस पर। इस तरह से लो फ्लेम पर ही सेकना है इन पापड़ों को। इस तरह से जल्दी जल्दी पलट कर। इस तरह से सिके हुए भी पापड़ बहुत अच्छे लगते हैं। मेरे बेटे को इसी तरह से सिके हुए पापड़ बहुत पसंद हैं। इन पापड़ों का अगर आप और ज़्यादा टेस्ट बढ़ाना चाहते हैं तो इन पर थोड़ा सा काला नमक डालकर खाइए, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। पापड़ों की आवाज़ से ही आप देख सकते हैं ये काफ़ी क्रिस्पी बने हैं। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।